23 मई को NDA सरकार को मिली प्रचंड बहुमत के बाद सबकी निगाहें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह पर टिकी थी और शपथ ग्रहण समारोह में अब महज कुछ ही घंटे बाकी हैं। अभी भी चर्चा तेज है कि नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल में किन चेहरों को जगह मिलेगी। गृह मंत्रालय, वित्त मंत्रालय और विदेश मंत्रालय को लेकर सस्पेंस बरकरार है। फिलहाल सबसे ज्यादा चर्चा गृह मंत्रालय को लेकर है। अरुण जेटली ने नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण से ठीक एक दिन पहले लेटर लिखकर यह साफ कर दिया कि कैबिनेट में उन्हें कोई पद ना दिया जाए। अब यह सवाल है कि अरुण जेटली नहीं तो फाइनेंस मिनिस्ट्री की जिम्मेदारी किसे मिलेगी। ऐसे में सबसे पहला दिमाग में नाम आता है पीयूष गोयल का। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल का आखिरी बजट भी पीयूष गोयल ने ही पेश किया था। भाजपा सूत्रों ने कहा कि वरिष्ठ पार्टी नेता राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, रविशंकर प्रसाद, प्रकाश जावड़ेकर, सुरेश प्रभु, निर्मला सीतारमण, स्मृति ईरानी, मेनका गांधी और जेपी नड्डा को फिर से कैबिनेट में रखा जा सकता है। अकाली दल बादल की हरसिमरत कौर बादल और लोक जनशक्ति पार्टी के रामविलास पासवान भी मोदी मंत्रिमंडल में शामिल किए जा सकते हैं। सूत्रों ने कहा कि कई ऐसे नए चेहरे सरकार में कनिष्ठ मंत्रियों के रूप में शामिल किए जा सकते हैं, जबकि कुछ पूर्व राज्य मंत्रियों को मंत्रिमंडल में बरकरार रखा जा सकता है। राज्यसभा सदस्य और नीतीश के सहयोगी रामचंद्र प्रसाद सिंह को मोदी सरकार में संभवतः रेल मंत्रालय मिल सकता है। वहीं नीतीश के एक और अन्य सहयोगी और मुंगेर सीट से जीत दर्ज करने वाले राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह भी मंत्रिमंडल में शामिल किए जा सकते हैं। वहीं राजग में शामिल तीसरी घटक दल लोक जनशक्ति पार्टी लोजपा की तरफ से यह स्पष्ट है कि रामविलास पासवान फिर से मोदी मंत्रिमंडल में वापसी करेंगे। इस बार शिवसेना की तरफ से मंत्रिमंडल के लिए दो नाम अनिल देसाई और संजय राउत के नाम सामने आ रहे हैं। ये दोनों राज्यसभा के सांसद हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो पर कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल the Newsy को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।